प्रिय विद्यार्थियों, आज मैं आप लोगों को कक्षा दस गणित के अंतर्गत त्रिकोणमिति की प्रश्नावली 8.3 के प्रश्न संख्या 6 और 7 इन दो प्रश्नों को इस वीडियो में आज मैं आप लोगों को बताऊंगा। कल मैंने आप लोगों को प्रश्न संख्या तीन, चार और पाँच इन तीन प्रश्नों को बताया था। वो मैंने बताया था कि वो तीनों प्रश्न आप लोगों के लिए परीक्षा के दृष्टिकोण से बहुत ही महत्वपूर्ण हैं और प्रश्न संख्या छः सात भी आप लोगों के लिए, या ये ऐसा कहिए कि ये प्रश्नावली ही आपके लिए बहुत ही महत्वपूर्ण है, तो इसके प्रत्येक प्रश्नों को आप लोग समझें, अभ्यास करें। तो आइए हम प्रश्न संख्या छः को देखते हैं। प्रश्न संख्या छः में क्या है, यदि ए बी और सी त्रिभुज ए बी सी के अंतःकोण, देखिए कोण दो प्रकार के होते हैं, एक अंतःकोण एक बाह्य कोण। तो अंतःकोण हो तो दिखाइए, मैं कई दिन बता दिया कि दिखाइए का मतलब सिद्ध कीजिए, सिद्ध कीजिए कि sine into B plus C by two equal cos A by two. तो आप लोग देखिए इस प्रश्न को बड़े आसानी से हल कर ले, कर लेंगे आप लोग। यहां समझने की बात है कि ए बी और सी त्रिभुज ए बी सी के अंतःकोण हैं, अर्थात जो त्रिभुज ए बी सी है उस त्रिभुज ए बी सी के अंतःकोण बोलिए कौन कौन है, ए बी और सी, अर्थात कोण ए, कोण बी और कोण सी। तो एक पॉइंट आप लोग कक्षा छः सात की ही बुक से सुनते चले आ रहे हैं कि देखिए त्रिभुज के तीनों अंतःकोणों का जो योगफल होता है वो 180 अंश होता है। त्रिभुज के तीनों अंतःकोणों का योगफल कितना होता है, 180 अंश होता है। तो बस इसी मैटर पर यह प्रश्न सॉल्व हो जाएगा। तो हम यहां लिखते हैं कि चूंकि त्रिभुज के तीनों अंतः कोणों का योगफल 180 अंश होता है, माने जो त्रिभुज होता है उस त्रिभुज के जो तीनों अंतःकोण होते हैं उनका योगफल 180 अंश होता है। तो जैसे त्रिभुज के तीनों कोण क्या हैं, ए बी और सी, तो अर्थात अगर हम प्रश्न में दिए गए तीनों कोणों का अगर जोड़ करें तो किसके बराबर होगा, 180 के बराबर। तो अर्थात हम लिख सकते हैं A plus B plus C बराबर 180 अंश। अब जहां ए क्या है, कोण ए, बी क्या है, कोण बी, सी क्या है, कोण सी, और किसके कोण, त्रिभुज ए बी सी के कोण। तो त्रिभुज ती-, के तीनों अंतःकोणों का योगफल 180 अंश होता है। तो हमने A plus B plus C बराबर 180 अंश लिख दिया। अब यहां पर थोड़ा से जो चीजें हमें सिद्ध करनी होती हैं उसके लिए प्रश्न में से मदद लेनी होती है, या जो चीज सिद्ध करनी होती है उससे थोड़ी सी मदद हमें लेनी पड़ती है, क्योंकि उस रूप को लाने के लिए तो हमको उसी के तर्ज पर चलना होगा। तो आप लोग ये देखें कि यहाँ B plus C by two लिखा है, और वहाँ ए बाई टू लिखा है, तो ये जो बटे में दो आ गया, अब ये दो तो यहाँ तो है नहीं कि A plus B plus C में कहीं दो है, तो ये दो तो हमें अपने से ही पैदा करना पड़ेगा ना। ऐसी कुछ संक्रिया हमें करनी पड़ेगी कि हम उसका प्रयोग भी कर दें और प्रश्न में परिवर्तन भी ना हो। तो इसका मतलब ये हुआ, हम लिख देते हैं दोनों पक्षों में, दोनों पक्षों में दो से भाग देने पर, दोनों पक्षों में दो से भाग देने पर, तो हम यदि किसी भी समीकरण के दोनों पक्षों में अगर जोड़ या घटाने या गुणा या भाग की क्रिया करते हैं और उतने से ही करते हैं तो देखिए प्रश्न में कोई फर्क नहीं पड़ता। तो जैसे अगर हम a plus B plus C के बाई बटे में दो कर दें तो a plus B plus C पूरे का बटा दो बराबर 180 अंश बटा दो। तो देखिए जो पूरे का बटा दो हुआ है ये सबके लिए दो है, ये अकेला केवल ए के लिए या अकेला बी के लिए अकेला सी के लिए नहीं है, ये तीनों के लिए बाई टू होगा। तो हम इसको अलग-अलग भी लिख सकते हैं, चूंकि एक स्थान पर देखिए वहां अकेला लिखा हुआ है और दो स्थानों पर वहां एक रूप में लिखा है, तो इसको हम इस तरह से भी लिख सकते हैं कि A by two plus B by two plus C by two equal, अब ये जो 180 अंश बटा दो है इसका मतलब हो गया कि हम जब 180 का आधा करेंगे तो 90 हो जाएगा। अब आप देखिए कि हमें b plus C by two एक तरफ रखना है और a by two को एक तरफ रखना है, तो ऐसा आप कर लीजिए। तो यहां देखिए अगर हम b by two plus C by two को यहां रखें बराबर 90 डिग्री, इस a by two को अगर हम पक्षांतर कर दें तो माइनस ए बाई टू हो सकता है, ये बात हो गई। अब देखिए जो ये b by two plus C by two है, इसे हम चूंकि हर दोनों का दो दो समान है तो इस रूप में भी लिख सकते हैं b plus C whole upon two, ऐसा हम कह सकते हैं। जबकि ये दो दोनों के लिए काम करेगा, तो जो अलग अलग था उसको मैंने संयुक्त रूप में लिख दिया, बराबर हमारा क्या बच गया 90 अंश माइनस ए बाई टू। अच्छा ऐसा हमने किया क्यों? क्योंकि इसी रूप में ऐसा लाना है, तो अगर सिद्धांत है, नियम है, तो उसको हम उस रूप में भी लिख सकते हैं जिस रूप में लाना है। तो अब देखिए कि जो सिद्ध करना है यहां साइन लगा हुआ है, क्या लगा हुआ है? साइन लगा हुआ है। तो अगर हम साइन अब यहां कहां से पाएंगे भाई? तो साइन तो हमें कहीं ना कहीं से प्राप्त करना होगा ना, कहीं से लगाना होगा, और ऐसा करेंगे कि जिससे कोई प्रश्न में फर्क भी ना पड़े। तो अगर हम दोनों पक्षों में अगर हम साइन ले लें तो प्रश्न में फर्क भी नहीं पड़ेगा और काम भी बन जाएगा। तो हम लिखते हैं कि दोनों पक्षों में, दोनों पक्षों में साइन लेने पर, साइन लेने पर, तो अगर हम दोनों पक्षों में ले रहे हैं तो कोई फर्क भी नहीं पड़ेगा। तो आइए हम दोनों पक्षों में साइन ले लेते हैं। तो हम लिखते हैं साइन लेंगे तो इसे हम ब्रैकेट्स में लिखेंगे b plus C by two. अब आप देखिए जो बातें सिद्ध करनी थी उसमें से एक बात तो आ गई, अर्थात एल एच एस में लिखी हुई बात प्राप्त हो गई। Is equal जब हम इसका अगर साइन लेंगे तो हम लिखेंगे sine into 90 degree minus A by two. अब आपको यह समझना है कि जो बातें सिद्ध करनी हैं उसका एलएचएस तो हमें मिल गया, अब आरएचएस केवल मिलना है। तो जो चीज़ मिल गया है या सिद्ध हो चुका है उसे हम ज्यों का त्यों हर लाइनों में उतारते चलेंगे, बराबर। अब आप लोगों को ये समझना है, देखिए ये साइन लिखा है, फिर ब्रैकेट्स में 90 degree minus A by two, तो ए बाई टू को हम थीटा पढ़ सकते हैं, तो हम इसको 90 डिग्री माइनस थीटा पढ़ेंगे। तो ये जो प्रश्न हमारा प्राप्त हो गया ये चतुर्थांश से संबंधित प्राप्त हो गया, चूंकि 90 डिग्री माइनस थीटा ये प्रथम चतुर्थांश में आता है और प्रथम चतुर्थांश में आल प्लस होता है, तो अर्थात जो इसका उत्तर नीचे बनेगा वो प्लस में बनेगा। अब क्या बनेगा इसके लिए हमने आपको दो स्टेप बताया है। पहला स्टेप कि बदलेगा कि नहीं बदलेगा, तो मैंने बताया अगर 90 रहेगा या 270 रहेगा तो उसके साथ लगा हुआ त्रिकोणमितीय अनुपात चेंज हो जाएगा। तो अगर 90 है तो साइन किसमें चेंज होगा, कास में, और कौन किसमें चेंज होगा ये मैं आपको पूर्व में बता दिया हूं। तो ये साइन है तो कास में चेंज होगा। अब इसके साथ आएगा क्या, तो इसके लिए मैंने आपसे ये कहा था कि जो घटा रहता है या जो जुड़ा रहता है 90 में से या 180 में से या 270 में से या 360 में से वही आता है। तो बोलो क्या घटा है, ए बाई टू घटा है, तो यहाँ कास के साथ ए बाई टू आ जाएगा। तो इस प्रकार से आप देख लीजिए कि sine into B plus C by two is equal cos A by two आ गया। और यही बात हमें दिखाना था या यही बात हमें सिद्ध करनी थी, तो हमने इसको सिद्ध कर दिया। अब हम इसको लिख सकते हैं इति सिद्धम। तो इस प्रकार से हमने आप लोगों को प्रश्न संख्या 6 का हल बताया। बहुत ही महत्वपूर्ण प्रश्न है। आइए हम लोग प्रश्न संख्या 7, एक प्रश्न इस वीडियो में भी हम लोग और पढ़ेंगे, फिर इसके बाद अगली प्रश्नावली को पढ़ने के लिए हम लोग कल उसके सूत्रों का अध्ययन करेंगे, फिर हम अगले दिन से उसके प्रश्नों को हल करेंगे। तो आइए प्रश्न संख्या 7 में भी क्या बात दी गई है। प्रश्न संख्या 7 में भी इसी तरह का प्रश्न है। कह रहा है कि साइन सड़सठ अंश प्लस कास पचहत्तर अंश को जीरो अंश तथा 45 अंश के, के बीच के त्रिकोणमितीय के बीच के त्रिकोणमितीय अनुपात में व्यक्त कीजिए, अनुपात में व्यक्त कीजिए, व्यक्त कीजिए। ये हमारा प्रश्न है। अर्थात ये प्रश्न हमारा है साइन सड़सठ अंश प्लस कॉस पचहत्तर अंश को जीरो अंश तथा 45 अंश के बीच के त्रिकोणमितीय अनुपात में व्यक्त कीजिए। अर्थात जीरो से बड़ा हो और 45 से छोटा, इसके बीच का हो। बीच का मतलब क्या है कि अर्थात जीरो और 45 के बीच का हो, तो बीच का मतलब क्या कि अर्थात जीरो से बड़ा हो और 45 से छोटा हो। ऐसे अंशों के रूप में आपको दिए गए प्रश्न को व्यक्त करना है। तो ये बहुत ही आसान आपके लिए होगा।
यदि आप चतुर्थांश समझ गए होंगे तो। तो साइन सड़सठ अंश प्लस कास पचहत्तर अंश इसे ज़ीरो और पैंतालीस अंश के बीच व्यक्त करना है। तो आप लोग समझिए, ये जो सड़सठ अंश है, इस सड़सठ अंश का मान तो आपको बाई हार्ट याद कराया नहीं गया है। तो सड़सठ अंश का मान जानने के लिए हमें नब्बे अंश में से लेस करना होगा, यानी कम करना होगा। तो आप जानते हैं कि हम नब्बे में से कितना घटा दें, नब्बे में से अगर हम तेईस घटा दें तो ये सड़सठ प्राप्त हो जाएगा, और जो तेईस घटाएंगे वो जीरो और पैंतालीस के बीच का तो ही होगा ना, तो अर्थात ये बात सही है। तो इसको हम लिखते हैं sine into ninety degree minus twenty three degree, अर्थात अगर हम नब्बे में से अगर तेईस अंश घटा दें तो ये सड़सठ अंश आ जाएगा। फिर चलिए प्लस ये जो कास पचहत्तर अंश है, अब देखिए कास पचहत्तर अंश का भी मान तो नहीं याद कराया गया है ना, तो कास पचहत्तर अंश का मान जानने के लिए हम क्या करेंगे, नब्बे अंश में से कुछ अंश घटाएंगे। अब कुछ मतलब क्या घटाएंगे, तो अर्थात नब्बे में से हम कितना घटा दें तो पचहत्तर आ जाएगा, पंद्रह घटा दीजिए। तो अगर हम नब्बे में से पंद्रह घटा दें तो पचहत्तर आ जाएगा ना, तो इसलिए हम इसको लिख सकते हैं cos into ninety degree minus fifteen degree, ठीक है ना। तो अगर हम 90 में से 15 घटाएंगे तो 75 आ जाएगा। अब जो 15 हम घटा रहे हैं यही तो हमारा आंसर लास्ट में आएगा ना, यहाँ जो 23 घटाए हैं यही तो आंसर आएगा ना। तो जो ये 23 और 15 आएगा वो 0 और 45 के बीच का ही तो होगा ना, तो प्रश्न की शर्त पूरा हो जाएगी। तो अब आप लोग देखिए कि ये जो 90 डिग्री माइनस थीटा बन रहा है ये प्रथम चतुर्थांश में आएगा, तो प्रथम चतुर्थांश में तो आल प्लस होता है तो इसका आंसर धनात्मक आएगा। अब धनात्मक में क्या आएगा, तो मैंने कहा था कि 90 रहेगा तो लगा हुआ त्रिकोणमितीय अनुपात चेंज होगा। तो अगर 90 है तो साइन किसमें चेंज होगा, कास में चेंज होगा। अब कास कितना, तो मैंने बताया कि जो घटा रहेगा 90 में से या जुड़ा रहेगा वही आएगा, तो अर्थात 23 है तो आपका 23 आ जाएगा। तो इस प्रकार से आपका कास 23 अंश आ गया। प्लस करके पुनः आप देखिए ये जो 90 डिग्री माइनस थीटा है ये भी तो प्रथम चतुर्थांश में आएगा। तो प्रथम चतुर्थांश में मैंने बताया कि सभी आंसर धनात्मक आते हैं, लेकिन धनात्मक के साथ क्या आएंगे इसको जानने के लिए हम यह देखेंगे कि यहां पर 90 है कि 270 है कि 180 है कि 360। अगर यहां पर 90 और 270 दो में से कोई एक होगा तो ये लगा हुआ त्रिकोणमितीय अनुपात चेंज होगा। तो चेंज यहां पर तो होगा, चूंकि 90 है तो कास किसमें चेंज होगा, साइन में। ये बात मैं आपको पूर्व में बता चुका हूं कि साइन बदलेगा तो कास में, कास बदलेगा साइन में, टेन बदलेगा काट में, काट बदलेगा टेन में, कोसेक बदलेगा सेक में, सेक बदलेगा कोसेक में। तो आप देखिए कास है तो साइन हो गया। अब क्या आएगा इसके साथ, तो मैंने बताया जो 90 में से घटेगा वही आएगा। तो अगर 15 घटा है तो 15 आ जाएगा, तो ये साइन 15 अंश हो गया। अब आप देखिए ये जो साइन सड़सठ था प्लस कास 75 था, इसको हमने जीरो और पैंतालीस के बीच में चेंज कर दिया, तो इसको कास तेईस में चेंज कर दिया, प्लस उसको मैंने साइन पंद्रह में चेंज कर दिया। अर्थात कहने का मतलब कि इसका जो हल होगा वही हल है इसका होगा, तो बीच का त्रिकोणमितीय अनुपात ये चेंज हो गया। तो इस प्रकार से प्यारे बच्चों मैंने आप लोगों को प्रश्नावली 8.3 के पूरे सातों प्रश्नों को बताया दो तीन वीडियो के माध्यम से। तो आज बस इतना ही। कल अब हम आप लोगों को प्रश्नावली 8.4 के प्रश्नों को पढ़ने के लिए उसके कुछ आवश्यक सूत्रों को बताते हुए फिर अगले दिन हम उसके प्रश्नों को बताएंगे। बस आज इतना ही, धन्यवाद।